हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ हमारे चैनल JM tuts में। हमारे आज का क्लास 7 JPSC PT और JSSC को मद्देनज़र रखते हुए बनाई गई है। आज की क्लास में वन लाइनर क्वेश्चन आंसर होने वाली है, जो आपके 7 JPSC PT, JSSC exam और झारखंड रिलेटेड किसी भी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी मददगार साबित होगी। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का क्लासेस। हमारे आज के क्लास का टॉपिक है झारखंड की प्रमुख नदियाँ। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, झारखंड की नदियाँ कैसी नदियाँ हैं? इसका आंसर है बरसाती। झारखंड की नदियाँ बरसाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रवाह की दिशा के अनुसार झारखंड की नदियाँ को कितने भागों में बांटा गया है? झारखंड की नदियाँ को दो भागों में, उत्तरवर्ती नदियाँ एवं पूर्ववर्ती या दक्षिणवर्ती नदियों में बांटा गया है। हमारा अगला सवाल है, झारखंड की सबसे बड़ी उम्र लंबी नदी कौन सी है? दामोदर। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दामोदर नदी की लंबाई झारखंड में कितनी है? इसका आंसर है 290 किलोमीटर। झारखंड में दामोदर नदी की लंबाई 290 किलोमीटर है। अगला सवाल है, दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? इसका आंसर है चूल्हा पानी टोरी, जो कि लातेहार में है। अगला सवाल है, कौन सी नदी बंगाल का शोक के नाम से जानी जाती है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, चाहे वो सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो या स्टेट लेवल का, कि कौन सी नदी को बंगाल का शोक के नाम से जानी जाती है। इसका आंसर है दामोदर। दामोदर नदी को बंगाल का शोक के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड की सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? इसका आंसर भी है दामोदर। दामोदर झारखंड की सर्वाधिक प्रदूषित नदी है।
अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस नदी को देव नदी के नाम से भी जाना जाता है? इसका भी आंसर है दामोदर। दामोदर नदी को झारखंड के देव नदी के नाम से जाना जाता है। अगला सवाल है, बराकर बोकारो कोनार भेड़ा किसकी सहायक नदी है? इसका आंसर है दामोदर नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दामोदर के एकमात्र नदी जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है वो है स्वर्ण रेखा नदी, जो कि स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी की मूल जगह कहाँ है? तो इसका आंसर है छोटा नागपुर पठार। अगला क्वेश्चन है, जामशेदपुर किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो जामशेदपुर स्वर्ण रेखा खरकाई नदी के किनारे अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्ण रेखा नदी कहाँ से निकलती है? इसका आंसर है नगड़ी रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की कौन सी नदी दक्षिण पूर्व की ओर प्रवाहित होती है? आंसर है स्वर्ण रेखा। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस नदी के रेत में सोना पाया जाता है? इसका आंसर है स्वर्ण रेखा नदी, क्योंकि नदी का नाम ही है स्वर्ण रेखा। अगला क्वेश्चन, जुमार, रारू, खरकाई एवं संजय किसकी सहायक नदी है? इसका आंसर भी है स्वर्ण रेखा नदी। बराकर नदी कहाँ से निकलती है? तो बराकर नदी हजारीबाग से निकलती है। अगला क्वेश्चन है, बराकर नदी का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? आंसर है बुद्ध एवं जैन ग्रंथ में बराकर नदी का उल्लेख मिलता है।
धनबाद एवं गिरिडीह किस नदी के तट पर बसा हुआ है? इसका आंसर है दामोदर। धनबाद एवं गिरिडीह दामोदर नदी के तट पर बसा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, सोन नदी कहाँ से निकलती है? इसका आंसर है अमरकंटक की पहाड़ी। अमरकंटक की पहाड़ी से सोन नदी निकलती है। हमारे आज के सेशन में जितनी भी क्वेश्चन कराई जा रही है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। सोन नदी झारखंड के किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? आंसर है गढ़वा। उत्तरी कोयल किसकी सहायक नदी है? सोन नदी की। उत्तरी कोयल सोन नदी की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी कोयल नदी कहाँ से निकलती है? पिस्का रांची, यहाँ से उत्तरी कोयल नदी निकलती है। अगला सवाल है, औरंगा और अमानत नदी किसकी सहायक नदी है? ये उत्तरी कोयल नदी की सहायक नदियां हैं। औरंगा नदी किस जिले से निकलती है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि औरंगा नदी किस जिले से निकलती है। इसका आंसर है गढ़वा। अमानत नदी कहाँ से निकलती है? अमानत नदी हजारीबाग से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दक्षिण कोयल नदी कहाँ से निकलती है? ये नगड़ी रांची से निकलती है। दक्षिण कोयल नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी क्या है? इसका आंसर है कारो। कारो दक्षिण कोयल की सबसे बड़ी सहायक नदी है। शंख नदी का उद्गम स्थल क्या है? तो शंख नदी का उद्गम स्थल गुमला में है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। चीरा लावा केदार तथा कोक किसकी सहायक नदी है? ये शंख नदी की सहायक नदियां हैं।
संक एवं दक्षिणी कोयल नदी कहाँ एक दूसरे से मिलती है? उड़ीसा में। संक एवं दक्षिणी कोयल नदी उड़ीसा में जाकर एक दूसरे से मिलती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोर मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तियूर पहाड़ी देवघर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मयूराक्षी नदी अपनी प्रारंभिक अवस्था में किस नाम से जानी जाती है? तो इसका आंसर है मोतिहारी। पिपरा, भामरी, धोवाई, सिंध, दौना, मुनबिल, पुसरो किसका सहायक नदियां है? तो ये मयूराक्षी नदी की सहायक नदियां है। गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? गुमानी नदी राजमहल की पहाड़ी से निकलती है। अगला क्वेश्चन है, गुमानी की सहायक नदी। तो गुमानी की सहायक नदी है मेरल। चलते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? ब्राह्मणी नदी दुधवा पहाड़ी दुमका से निकलती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, गुमरो एवं एरो किसकी सहायक नदी है? ये ब्राह्मणी नदी की सहायक नदी है। बन बंसलोई नदी का उद्गम स्थल क्या है? ये बांस पहाड़ गोड्डा। अगला क्वेश्चन है, फाल्गु नदी का उद्गम स्थल क्या है? फाल्गु नदी छोटा नागपुर का पहाड़ इसका उद्गम स्थल है फाल्गु नदी का। अगला क्वेश्चन है, किस नदी की मुख्यधारा का नाम निरंजना या लीलाजन है? ये फाल्गु नदी का नाम है निरंजना या लीलाजन। सकरी नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर के पहाड़ से सकरी नदी निकलती है।
किस नदी को रामायण में सुगम सुमागधी कहा गया? साकरी नदी को। हमारे आज के सेशन में जितनी भी क्वेश्चन कराई जा रही है सभी आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। चानन पंचानन नदी कहाँ से निकलती है? ये नदी छोटा नागपुर का पठार से निकलती है। अजय नदी कहाँ से निकलती है? अजय नदी मुंगेर, बिहार के मुंगेर से निकलती है। अगला क्वेश्चन है, पथरो एवं जयंती किसकी सहायक नदी है? ये अजय नदी की सहायक नदी है। गंगा नदी झारखंड के किस जिले से होकर गुजरती है? इसका आंसर है साहेबगंज। ये क्वेश्चन बहुत सारी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो गंगा नदी झारखंड के किस जिले से होकर गुजरती है? इसका आंसर है साहेबगंज। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गंगा नदी झारखंड के कितने जिले में बहती है? गंगा नदी झारखंड के सिर्फ एक जिले में ही बहती है, जो कि साहेबगंज है। स्वर्ण रेखा नदी का अपवाह क्षेत्र कितना वर्ग किलोमीटर है? तो स्वर्ण रेखा नदी का अपवाह क्षेत्र ग्यारह हजार आठ सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर है। और चलिए देखते हैं हमारे आज के सेशन का आखिरी सवाल। दामोदर नदी का अपवाह क्षेत्र कितना वर्ग किलोमीटर है? इसका अपवाह क्षेत्र बारह हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स, हमारे आज के सेशन में इतनी ही क्वेश्चन थी। आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हमारा आज का क्वेश्चन कैसा लगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। Thank you.